हेलो गाइस वेलकम बेक टू माय चेनल तो आज शेयर करने वाली हो आपके साथ तेवारों की स्पेशल मिठाई बहुती कम समान में बनके रेडी होगी तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यहाँ सबसे पहले हमने ले लेना है सोजी एक कप यहाँ हम मेजरिंग के हिसाब से लेंगे आप चाहे तो कोई भी कटोरी या कोई भी कप ले सकते हैं बिल्कुल उसी हिसाब से सोजी लेना है और उसी हिसाब से आपको बेसन ले लेना है और यह दोनों को बारी पॉडर में ग ग्राइन कर लेना है देखी ग्राइन हो चुका है आप चाहे तो इसे चान भी सकते हैं दूसरी तरफ नोन स्टीक में हमने शूगर एड़ कर दिये और आप मिठास के हिसाब से शूगर एड़ कर सकते हैं और इसे गेस चालू करके हम इसका कैरेमल बना लेंगे और इसे चमत च काफी अच्छा आ चुका है तो बहुत इस में हम एड़ कर देंगे फूल क्रीम मिल्क तो यहां पर हमने एक से देड़ कप मिल्क एड़ करना है और जल्दी जल्दी चमत चलाते हुए इन्हें मिक्स कर देना है आप सोचेंगे कि ये तो लम्स पढ़ने लगे नहीं हमें खोलने देना है देखिए मिल्क का काफी अच्छा कलर आ चुका है और बिल्कुल लंस नहीं पड़े एक्स्ट्रा इसमें स्वाद बढ़ाने के लिए हम डाल देंगे मिल्क पॉडर टू टी स्पूल और उसे भी डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जब ये केरेमल मिल्क थोड़ा ठीक हो जाए तो इससे हमें एक तरफ रख देना है अब दूसरे बरतन में हमें ले लेना है जो पॉडर हमने ग्राइन कर लिया था बेसन और रवे का तो उसे हमें बरतन में मद्धी आज में भून लेना है अब ये केरेमल मिल्क में हम थोड़ा थोड़ा सा पॉडर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारा पॉडर डल चुका है देखिए ये काफी अच्छे से मिक्स हो चुका है और एक टी स्पून डाल देंगे देसी खी अब इसका इस तरीके का डो बना लेंगे और गर्म गर्म में ही इसके कोई भी साइस के पेड़े बना लेंगे तो देखिए कितने अच्छे पेड़े बनके रेडियो हम इसे गोल गोल बना लेंगे और इसे बनाके एक एक करके रेडि कर लेंगे और इससे गार्णिश के लिए कोई भी ड्राइफ रूट आप ले सकते हैं उन्हें बारी कट करके इस तरीके से सजा ले तो देखिए हम इसे तोड़ के देखते हैं काफी अच्छे मूँ में घुलने वाले बहुती जल्दी पेड़े बनके रेडी हुए है तो आज की रेशिपी हमारी आपको कैसी लगी जरूर बताएं साथी चैनल को फटाफट लाइक कर दीजिए, शेयर, सस्क्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए थैंक्स फ़र वचिंग दिस वीडियो